हलो एवरीवन मैं हूँ और आज के इस वीडियो में आपको तीन ऐसी चीजे बताने वाला हूँ जिन्हें यूज करके आप अपने फोटोग्राफी के गेम को इन फाक्ट मोबाइल फोटोग्राफी के गेम को आप कर पाएंगे तो अगर आप लोगों ने मुझे इंसाग्राम मत भूलिए क्योंकि engagement is the key मैं हमेशा बोलता हूँ आपको और ज्यादा टाइपस नहीं करते हुए इंट्रो पहला जो टिप होगा जो तरीका होगा वो यह होगा कि आपके पास में घर में जो भी चीज़ें अविलेबल है आप उन्हें यूज करके आर्टिस्टिक तरीके से यूज करके कुछ अमेजिंग फोटोग्रास क्रियेट करिये अब चाहें वो संग्लासे सो सीडी हो डीवीडी हो मेर हो कलरफुल पॉलथीन हो नंबर ग्लासे हो लीफ हो कॉटन हो वैसलीन हो ऑईल हो प्रिजम हो फ्लार पेटल्स हो डस्ट हो या फिर वो और भी कोई चीज हो जो आपके पास पर अविलेबल है उसको यूज करिये किसी ना किसी तरीके से और अपने मोबाइल फोटोग्राफी में थोड़ा सा अपने गेम को अप करिये ताकि आपके जो फोटोग्रास हैं वो एकदम यूनीक हो in comparison to anyone else who has been using the mobile phone or maybe same mobile model जो आप यूज कर रहे हैं और ज पाओ और मैं समझ पाओ कि मेरी जो बात है वो आप तक आप तक आपके खतम नहीं करना है इसके बाद मैं आपको इन चीजों को implement करना है तो जो भी आपके पास में चीजे है reflection create करो बीच में कोई object लाके कहीं ना कहीं bookey create करो but do something try it and upload it अगर आपने अभी तक इस वीडियो क लाइक नहीं करा है तो यार प्लीज कर लो आपको शायद आज तक किसी भी वीडियो में नहीं बोली है पर अब मैं बोलना चाहूंगा क्योंकि मैंने यह चीज रिसेंट्ली रियलाइज करी है कि आपको different lenses अपने mobile phone के लिए यूज करने चाही है क्योंकि अलग अलग तरीके लेंसे होते हैं, ultra wide, super ultra wide, fish eye, macro, telephoto होते हैं, यह सबी चीज यूज करके आप अलग अलग तरीके के फोटो कर सकते हैं अब अगर आप बात करें कि आपको कौन सा lenses इस तरीकी के खरीने चाहिए, तो आपको जिसे मालूम होगा Amazon पे भी या फिस से, फरेक्जामर, flip card या eBay पे अलग-अलग rate में अलग-अलग lenses मिल जाते हैं जो आपका budget है आप उसको यूज कर सकते हैं, मैं definitely यह नहीं बोलूँगा कि सस्ते lenses खराब होते हैं, कई बार सस्ते lenses भी काफी amazing होते हैं तो हो सकता है आपको कहीं न कहीं 100-100 रुपे का lens खरीद के, try करके realize करना पड़े कि यह अच्छा है या खराब है तो experiment is the key, जब तक check नहीं करोगे, तब तक पता नहीं लगेगा क्या अच्छा है, क्या बुरा है budget section में भी काफी अच्छे options है, एक middle section में भी काफी अच्छे options है और अगर आप professional type के mobile lenses खरीना चाहते हैं, तो वो थोड़े महंगे पड़ जाएंगे तो मेरा suggestion रहेगा, इतना ज़्यादा खर्चा मत करो, अगर budget नहीं है, तो अगर है तो of course, that should be the one which you should be buying, क्योंकि जो उनका optics होता है, वो काफी amazing होता है काफी clarity वाले photos आप ले पाएंगे, और उनमें जो दूसरी associated issues होते हैं, वो भी नहीं होंगे तो you can try, अगर आप इस तरीके को भी try करते हैं, तो please upload करो Instagram पे, hashtag use करो, almost social tag करो और इस चीज का ध्यान रखना है, कि आप अपने post में ये ज़रूर mention करें कि आपने lens कौन सा use किया है, अगर किया है तो, and last not the least, number 3, which is, आपके पास में एक tripod जरूर होना चाहिए, मेरे इसाफ से mobile phone के रिए, gorilla वाले भी काफी budget में आते हैं, तो you can always buy it, मैंने कुछ टेम पहले एक video भी किया था, photo pro UFO 2 tripod के उपर, जो I guess around 2100 के असपास का है, उसकी काफी versatile qualities है, अलग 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 यूस कर प आपके साथ में शेयर करना चाहता था, अगर आपको इस वीडियो अच्छा लगता है, तो please make sure कि आप इस वीडियो को like दे, share करिये, comment करके, कुछ भी question है, कुछ भी share करना चाहिए, आप कर सकते हैं, last not the least, subscribe before you go, I will see you guys again in the next video, and have a great time and please, take care. आपको